If one zero of the quadratic polynomial p x six x square plus thirty seven x minus k minus two is reciprocal of the other, then find the value of k. इस क्वेश्चन में आपका टू जीरो दिया हुआ है और टू जीरो के बीच में एक रिलेशन दिया हुआ है कि वन जीरो अदर जीरो का reciprocal है। तो इस Polynomial के थ्रू आपको k का वैल्यू निकालना है। आइए क्वेश्चन को सोल्व करते हैं। गिवन Polynomial आपका दिया हुआ p x equal to six x square plus thirty seven x minus k minus two. यहाँ पे कंसिडर करेंगे ए इजकल टू क्या होगा six, b equal to thirty seven हो गया और c equal to minus k minus two हो गया। ठीक है, यहाँ लेट करते हैं जीरो। ठीक है, let one zero be one zero be alpha, then other zero be what, then other zero be one by alpha. क्योंकि क्वेश्चन में दिया हुआ है कि एक जीरो दूसरे जीरो का reciprocal है, तो हमने एक जीरो अल्फा माना तो other zero one by alpha हो गया। ठीक है, अब हमें रिलेशन पे चलना है। इसमें कौन सा लगाएंगे रिलेशन लगाएंगे, क्या सम ऑफ जीरो लगाएंगे कि प्रोडक्ट ऑफ जीरो लगाएंगे? तो जब भी आपका एक जीरो अदर जीरो का reciprocal दिया हो तो प्रोडक्ट ऑफ जीरो लेके चलेंगे। तो यहाँ से लिखते हैं प्रोडक्ट ऑफ जीरो। तो प्रोडक्ट ऑफ जीरो क्या होती है, ये होती है आपका सी बाई ए। ठीक है, product of zero c by a हो गया। यहाँ से प्रोडक्ट ऑफ जीरो कीजिए, यहाँ पर जीरो क्या क्या है, एक अल्फा है तो alpha into one by alpha करेंगे, इक्वल टू वैल्यू देंगे, सी का वैल्यू कितना हो गया minus k minus two by a का वैल्यू कितना है सिक्स हो गया। अब यहाँ से आपका अल्फा अल्फा कट गया, वन इक्वल टू मल्टीप्लाई किए माइनस साइन है तो ये करेंगे तो माइनस के प्लस टू इसको लिख सकते हैं और बाई में सिक्स लिखेंगे। ठीक है, एक्सटेंड कीजिए, सिक्स से मल्टीप्लाई होगा तो सिक्स होगा, six equal to minus k plus two हो गया। ठीक है, यहाँ से आपको k का वैल्यू इधर करना है तो माइनस से तो ये प्लस हो जाएगा और टू और ये सिक्स जाएगा तो माइनस हो जाएगा, तो यहाँ से माइनस फोर हो गया, डेट इज के का वैल्यू कितना आ गया माइनस फोर। तो जब k का वैल्यू माइनस फोर पुट करेंगे तो इसको जो जीरो होंगे एक दूसरे के reciprocal होंगे। तो आई होप ये क्वेश्चन समझ गए होंगे। Thank you.